तो हेलो गाइज, मैं युवराज सौरभ आप लोगों का एक बार फिर से OPS study solution में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों ये जो वीडियोज़ है हमारे BBOSE के जून जुलाई सेशन 2022 के स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाले हैं। और दोस्तों BBOSE के जितने भी स्टूडेंट हैं, जो पिछले वाले साल के स्टूडेंट हैं, प्रीवियस ईयर वाले स्टूडेंट हैं जो पास कर चुके हैं, या फिर नए वाले स्टूडेंट हैं जो एग्ज़ाम देने वाले हैं, तो सबको ये देखना, ये वीडियोज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। वीडियोज़ में मैं काफ़ी ज़्यादा बड़ी अपडेट देने वाला हूँ। जैसे कि आपको दोस्तों पता होगा, बिहार ओपन बोर्ड का जो है अभी सर्वर ऑफ चल रहा है, मतलब कि वेबसाइट ही नहीं खुल रहा है। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट जो है परेशान है कि सर क्या सभी स्टूडेंट का रिजल्ट कैंसिल हो जाएगा, मतलब कि सर्वर कब तक ओपन होएगा, ठीक है। तो बिहार ओपन बोर्ड का जैसे कि आपको पता होगा सर्वर सील कर दिया गया, BBOSE का सर्वर सील कर दिया गया और चेकिंग चल रहा है, अभी तक चेकिंग चल रहा है। बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है, तो मतलब और कितना दिन ये प्रोसेस चलने वाला है, तो सारा कुछ मैं बताने वाला हूँ। तो आपको वीडियोज़ में शुरू से लेके एंड तक बने रहना है। और बहुत सारे स्टूडेंट जो है अपने स्कूल कॉलेज में एडमिशन करवाए हुए हैं, उनको लग रहा है कि सर हमारा जो रिज़ल्ट अगर चेंज हो जाता है तो फिर हमारा रिज़ल्ट चेंज हो जाएगा, तो हमारा एडमिशन जो वहाँ कैंसिल हो जाएगा। तो इसको लेकर के भी बहुत सारे स्टूडेंट परेशान हैं। तो क्या कुछ होने वाला है गाइस, बहुत कुछ अभी बिहार ओपन बोर्ड BBOSE के ऑफिस में चल रहा है, मतलब कि चेकिंग वगैरह चल रहा है। अभी तक ऑफिस ऐसी मतलब चल रहा है, सील पड़ा हुआ है, वहाँ पे लगातार चेकिंग चल रही है और स्टाफ सबसे जो है कंटिन्यूसली जो है बातें की जा रही है, उनसे पूछताछ की जा रही है कि भाई आप लोग रिजल्ट में जो गड़बड़ी करते हैं, कितने स्टूडेंट का आपने क्या किया है, नहीं किया है। डाटा मैच किया जा रहा है, वहाँ पे सर्वर पे डाटा देखा जा रहा है कि सर्वर पे जो है जो डाटा अवेलेबल है क्या वही आपके मेन जो सर्वर होता है, फिर एक अलग से सर्वर होता है, दोनों का जो है मैच किया जा रहा है, या फिर जो मेन होता है वो और दूसरे पे जो डाटा होता है दोनों अगर सेम नहीं है तो फिर उनका रिज़ल्ट कैंसिल किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें जो है बोर्ड की तरफ से ये इन्फॉर्मेशन मेरे को मिल रही है। गाइस जैसा कि मैं आपको बता देने वाला हूँ, रिज़ल्ट जो है इस बार बहुत सारे स्टूडेंट का जो अगर फर्जीवाड़ा हुआ है, मतलब कि बगैर एग्ज़ाम का जो है रिज़ल्ट तैयार किया जाता था बिहार ओपन बोर्ड के ऑफिस में। जो स्टूडेंट नए हैं तो मैं उनको एक बार दोबारा से बता दूँ, कुछ दिन पहले जो है EOU की जो टीम ने जो छापा मारा था और बिहार ओपन बोर्ड ने जो है बहुत सारी फर्जी रिजल्ट जो है वहाँ पे दिए हैं घूस लेकर के। जो आपको पता होगा बबलू, तरुण ये वगैरह जो है, अभिनय, ये सब जो है कंप्यूटर ऑपरेटर जो है क्या करते थे, पैसा लेकर के घूस लेकर के क्या करते थे, कम मार्क्स वाले स्टूडेंट को भी, जैसे 300 मार्क्स हैं तो उनको 400 मार्क्स बगैर मतलब 300 अगर आपका लिखा हुआ है तो 400 कर देते थे, कॉपी पे 300 है और आपके सर्वर पे 400। तो ऐसे कंडीशन में वो रिजल्ट भी क्या होंगे, कैंसिल होने के चांसेस हैं, क्योंकि कैंसिल नहीं होंगे तो भाई आपका 300 300 है तो 300 हो जाएगा 400 से, तो आपका रिजल्ट बदल जाएगा। तो ऐसे कंडीशन में जहाँ पे आपने मार्कशीट दिया होगा तो भाई वो प्रॉब्लम्स होने वाले, वहाँ भी आपका एग्ज़ाम कैंसिल, वहाँ भी आपका एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। और बहुत सारे स्टूडेंट का तो भाई 2.5 लाख स्टूडेंट कम नहीं होते, जैसे कि इन्फॉर्मेशन मिल रही है 2.5 लाख पेपर में दिया हुआ था और बोर्ड की तरफ से भी इन्फॉर्मेशन 2.5 लाख स्टूडेंट का जो है कॉपी का जो है रीचेकिंग मतलब प्रोसेस चल रहा है, उनके जो मार्क्स है डाटा जो है मैच किया जा रहा है, मतलब कि वेबसाइट पे क्या है, ऑफिशियल वेबसाइट पे क्या है, सर्वर पे क्या अपलोड है, फिर जो नीचे वाला सर्वर होता है उस पर क्या है, फिर आपके कॉपी पे क्या लिखा हुआ है, फिर आपका अटेंडेंस पूरा चेक किया जा रहा है। तो बहुत मतलब पूरा चेक किया जा रहा है, ऐसा नहीं है कि मतलब देखो यार ये होना ही चाहिए और इन पे सुधार होना चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट फर्जी तरीके से यहाँ पास हो रहे हैं, बाद में उनको ही प्रॉब्लम होंगे, तो यहाँ पे नीट एंड क्लीन होने वाला है। तो देखो यार मेन चीज़ पे टॉपिक पे मैं बात कर लेने वाला हूँ, मेन पॉइंट पे। देखो आप लोगों का जो है सर्वर जो है 10 दिन का और टाइम लगने वाला है, ठीक है। जैसे कि ये दिसंबर है तो दिसंबर पूरा ये मेरे हिसाब से खींचने वाला है, 25 दिसंबर तक शायद ये ऐसा कुछ चलने वाला है, ठीक है। तो 10 दिन के अंदर देख लो, 10 दिन और लगने वाले हैं, 10 दिन में जो है सर्वर जो है खुल जाएगा, ठीक है, और सारा कुछ जो है ये निपटा लिया जाएगा, तो बहुत ही जल्द खुल जाएगा, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। और देखो यार जो स्टूडेंट, मैं एक बार दोबारा से बोल देने वाला हूँ, मैं बहुत बार आपको बता चुका हूँ, लेकिन स्टूडेंट सब परेशान होते हैं, हर वीडियोज़ में मेरे को कमेंट्स करते हैं कि सर आप रेगुलर वीडियोज़ बनाइए, क्या अपडेट आया नहीं अपडेट आया, कब ओपन होगा नहीं होगा। मेरे पे व्हाट्सएप नंबर पे दिन में जो है 100 मैसेज, 100-200 मैसेज ऐसे आते हैं, कमेंट्स मेरे को 100 तो 200 300 ऐसे कमेंट्स आते हैं इसी पे कि भाई सर्वर कब ओपन होगा, क्या हम लोगों का रिजल्ट कैंसिल हो जाएगा, क्या दोबारा से रिजल्ट आएगा। देखो यार रिजल्ट उन्हीं लोगों का कैंसिल होगा जिनका कुछ फर्जीवाड़ा हुआ है, रिजल्ट में गड़बड़ी हुआ है, धांधली हुआ है, ठीक है। बगैर एग्जाम का मार्कशीट, भाई वैसे स्टूडेंट जिन्होंने एग्जाम ही नहीं दिया और 40,000 दे करके अपीयर ही नहीं हुआ, 40,000 दे करके मार्कशीट बनवाया और सर्वर पे भी अपलोड है, तो ऐसे कंडीशन में भाई तुम लोग बचने नहीं वाले हो जिन्होंने ये काम किया है। रियलिटी तो रियलिटी है, तुम्हारा वो फर्जीवाड़ा है। मैं तुमको झूठी बात बता दूं कि भाई नहीं होगा, इस बार बहुत ही ज़्यादा टाइट चल रहा है, ठीक है ना, पहले वाला वो रहा नहीं, मैं आपको बता देने वाला हूँ। अभी तक सील पड़ा है, क्यों पड़ा है, तो वही सारे चेक होंगे, चेक हो रहे हैं ना, तो बचने के चांसेस 0% है तुम लोगों के जिन्होंने कुछ गलती किया है, बगैर एग्जाम का रिजल्ट आया है जिनका, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और वैसे स्टूडेंट जिनका यार बगैर मतलब का 0 आ चुका है, एग्ज़ाम भी दिया है, अभी तक पेंडिंग क्लियर नहीं हुआ है, जो भी नहीं कुछ अगर नहीं हुआ है, तो भाई उनका रिजल्ट जो है, जिन्होंने साफ़ सुथरे है ना, नीट एंड क्लीन जो स्टूडेंट है ना, उनका रिजल्ट सही हो जाएगा, जो आप 0 वगैरह पेंडिंग वाला क्लियर हो जाएगा। और जिनका रिजल्ट आ चुका है, जिन्होंने एग्ज़ाम दिया, सब कुछ सही है, तो उनके साथ कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो तुम लोग क्यों घबरा रहे हो? वैसे बहुत सारे स्टूडेंट वो भी घबरा रहे हैं, मेरे को बोल रहे कि सर हम लोग का भी, अरे भाई नहीं, तुमने एग्ज़ाम दिया, तुमने सब कुछ सही दिया है, तो तुम्हारा क्यों रिजल्ट कैंसिल होएगा, ठीक है ना। जिनके रिजल्ट में गड़बड़ी है, मिस्टेक्स है, उनका ना होएगा, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो मैंने आपको बता दिया। तो आप लोग बनाए रखो, स्थिरता बनाए रखो। 10 दिन के अंदर जो है वेबसाइट जो है खुल जाएगा, ओपन हो जाएगा, अपडेट हो जाएगा, तो आप लोग अपना रिजल्ट जो है आसानी से चेक कर पाओगे। तो मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम्स होने वाली है, ठीक है। तो मैंने आपको सारी अपडेट दे दी। और देखो यार, और भी कोई नई अपडेट होती है, और अपडेट के लिए तुम लोग है ना दैनिक भास्कर के पेपर को आप लोग डेली देख सकते हो, क्योंकि उसमें डेली न्यूज़ आता है, बोर्ड BBOSE के बोर्ड से रिलेटेड वहाँ पे न्यूज़ आ रहा है कि क्या कुछ चल रहा है, कैसा चल रहा है, छापा वगैरह सील जो हुआ है, तो वो सारा कुछ उसमें आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। हम लोग तो दे ही रहे हैं, लेकिन आप खुद से भी जा करके चेक कर सकते हो, डेली पेपर न्यूज़ पढ़ सकते हो, ठीक है ना। अब वैसे ऐप भी आता है तो वो भी आप पढ़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम से नहीं है। जैसे हम बताते हैं वैसे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, वैसे हम लोग आपको डेली अपडेट देते रहेंगे। तो चलो गाइस, मैंने आपको सारा इन्फॉर्मेशन दे दिया, और घबराओ मत, 25 तारीख तक जो है मतलब ये सर्वर ओपन हो जाएगा, मैंने बता दिया। 25 जैसे कि इन्फॉर्मेशन मिल रही है, 25 तारीख तक सब कुछ सही हो जाने वाला है और सर्वर ओपन हो जाएगा, और जो भी रिजल्ट है आप अपने से चेक कर पाएंगे। और अगर कुछ चेंजेस होते हैं तो हम लोग आपको बताएंगे, और आपका जो है रिजल्ट हम खुद जो है चेक करके बताएंगे कैसे करना है नहीं करना है, तो सारा कुछ वहाँ पे जो है ऑप्शंस आ जाएंगे, क्लियर्स हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए गाइज, मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी, और उम्मीद करते हैं गाइज वीडियोज़ पसंद आई होगी। वीडियोज़ पसंद आई तो वीडियोज़ को कर दीजिएगा लाइक, शेयर, और नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और देखो गाइज यार, घबराने से कुछ भी नहीं होने वाला है, ठीक है ना। तुमने गलत किया है तो तुम्हारा रिजल्ट कैंसिल होएगा, मिस्टेक्स हुई है तुमसे तो एक्सेप्ट करो, दोबारा से एग्ज़ाम दे देना, कोई प्रॉब्लम्स नहीं है। और जिनका रिजल्ट सही है तो सही है, और जिनका पेंडिंग वगैरह है तो उनका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए गाइस, उम्मीद करते हैं वीडियोज़ पसंद आई होगी। वीडियोज़ पसंद आई तो वीडियोज़ को कर दीजिएगा लाइक, शेयर। इस तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहे। और एक चीज़ और मैं बता देने वाला हूँ, वैसे स्टूडेंट जिनका रिजल्ट सही है तो, और जिनका मार्कशीट आ गया है, ठीक है, मार्कशीट आ गया तो जाकर के स्टडी सेंटर में ले लो। बार बार मैं हर वीडियोज़ में नहीं बोलूँगा भाई मेरा मार्कशीट नहीं आया, नहीं आया सर मेरा मार्कशीट नहीं आया, तो मेरे से मांगने से थोड़ी होगा। तुम लोग अपने स्टडी सेंटर में जाओ। सभी स्टूडेंट, बहुत सारे स्टूडेंट को मैंने बताया है, और जो पहले बोल रहे थे कि नहीं आया, जाकर के वहाँ पे स्टडी सेंटर में जा रहे हैं तो उनको मार्कशीट मिल रहा है क्योंकि आ चुका है, तो अपना जाकर के ले लो, ठीक है। और चलो गाइज, जो भी स्टूडेंट है यहाँ से पास आउट हैं, जिनका भी रिजल्ट आ गया, तो मेरी तरफ से जो है आगे की पढ़ाई के लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएं, कंग्रेचुलेशन हमारे चैनल के तरफ से, हमारी तरफ से जो है आपको जो है वेल विशेज़ है। आप इसी तरह जो है अच्छे करते रहे और हमारे चैनल के साथ बने रहे। हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए thank you so much. और गाइज ठंडी का मौसम आ चुका है, ठीक है, तो कपड़े वपड़े स्वेटर वगैरह ढंग से पहन लेना, ठीक है। ये वाली बात है, क्योंकि गाइस देखो यार ठंडी के मौसम में जो है ना बच के रहने को, क्योंकि ख़तरनाक सीज़न चलता है, ठीक है ना। क्योंकि अभी जो है ना ठंड बढ़ चुकी है, ठंड जो है इस बार थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ चुकी है, क्योंकि हवाएं जो है सर्द सर्द चलनी स्टार्ट हो चुकी है। तो आप लोग जो है संभल के रहना और बच के रहना। उम्मीद करते हैं गाइस, चलो गाइस आपको जो है ये वीडियोज़ काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी, और वीडियोज़ पसंद आई तो वीडियोज़ को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहो। मिलेंगे फिर एक नई वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you so much.